Hi everyone, welcome back to my new video. मैं हूं munishmehta. कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सभी ठीक होंगे। ये वीडियो बनने वाला है बिल्कुल ही बिगिनर्स पे। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Adobe Animate में शेप क्या होता है, ग्रुप क्या होता है और ऑब्जेक्ट ड्राइंग क्या होता है। अगर आप बिगिनर्स है तो वीडियो को पूरा देखना, यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ऑलरेडी मैंने बिगिनर्स पे पहले भी वीडियो लाया हूँ, आपने प्लेलिस्ट में जाके देखना, बिगिनर सीरीज 1 और बिगिनर सीरीज 2 दोनों को देखना, वहाँ पे बिगिनर्स वीडियो पड़ी है। कोई डाउट होगा तो कॉमेंट जरूर करना।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलना, ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। गाइस सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री रहता है, मुफ्त रहता है। आपके सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो को बनाने के लिए। आप हमें इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम आईडी है munish dot mehta dot five two eight. यहाँ पे जाकर मुझे फॉलो कीजिए, आप मुझसे यहाँ भी बात कर सकते हैं, पर बेहतर है कि आप मुझसे कमेंट में बात करें, कमेंट में जल्दी रिप्लाई करता हूँ। गाइज यहाँ पे एक एक करके सारे वीडियो आ रहे हैं, तो लगातार वीडियो देखते रहना। कोई डाउट रहे तो कमेंट जरूर करना है। बाकी गाइज अगर आपको कोई भी एनिमेशन कोर्स या कार्टून करेक्टर या बैकग्राउंड को बाय करना है तो आप लर्न एनिमेशन के वेबसाइट से बाय कर सकते हैं। हमारा वेबसाइट है w w dot jiva edu dot com. Guys आपको गूगल में जाके w w dot jiva edu dot com लिखना है तो सबसे पहले आपको हमारा ही वेबसाइट नजर आएगा। एशिया का नंबर 1 वेबसाइट है ये, बेस्ट ऑनलाइन कोर्स के लिए, जो एनिमेशन से जुड़े कोर्स रहते हैं और कार्टून कैरेक्टर और बैकग्राउंड बाय करने के लिए। तो सबसे पहले आपको इस तरह का होम पेज आपको नजर आता है। तो यहाँ पे गाइज आप थर्ड नंबर पे देख रहे हो अवर कोर्स। यहाँ पे हमारे कोर्स है, जो भी आप देखोगे, जो भी आने वाले टाइम पे और भी कोर्स आएंगे, जैसे कि ग्राफिक डिजाइनर का। आप शॉप पे जाओगे तो सबसे पहले आपको कार्टून करेक्टर्स मिलेगा, उसके बाद आपको कार्टून बैकग्राउंड मिलेगा। कार्टून करेक्टर पे आप क्लिक करोगे तो आपको सामने इस तरह खुल के आएगा। यहाँ पे बहुत सारे कार्टून करेक्टर है, एनिमल करेक्टर भी है, आई ब्लिंकिंग भी है, सब यहाँ पे पड़ा है। तो आपको यहीं से बाय करना है। जब आप यहाँ से बाय करते हो तो हमारे पास आपका रिकॉर्ड रहता है प्रॉपर तरीके से। तो इसके बाद अगर आप बीजी पे क्लिक करते हो तो बीजी वाले आपके सामने इस तरह नजर आते हैं, सारे बीजी है, सारे के सारे नो कॉपीराइट है अगर आप यहाँ से बाय करते हैं। यहाँ पे देखोगे गाइस अभी हमने लेटेस्ट हमने हिंदूज गॉड कार्टून करेक्टर को यहाँ पे डाला है। यहाँ पे पूरे कार्टून करेक्टर आपको प्रॉपर रिग के साथ मिलेगा, आई ब्लिंकिंग और लिपसिंग के साथ मिलेगा। ये सारे के सारे नो कॉपीराइट जो कार्टून है। और यहाँ पे अगर आप हमारी वेबसाइट से बाय करते हो तो हमारे पास प्रॉपर तरीके से आपका रिकॉर्ड होता है। अदरवाइज गाइज अगर आप कहीं और से बाय करते हो तो आप पे लीगल एक्शन भी हो सकता है, पर बेहतर है आप हमारी वेबसाइट से लो तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत मुश्किल से आप अपना चैनल को ग्रो करते हो और बाद में फिर प्रॉब्लम्स ना आए, इसीलिए मैं कहूंगा कि आप हमारी वेबसाइट से बाय करो। तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से यहाँ पे सारे करेक्टर यहाँ पे डाले गए हैं, सारे रिग है, आई ब्लिंकिंग है और इसमें लिपसिंग भी है, सब है यहाँ पे। तो आपको यहीं से बाय करना है। गाइज आपको जीवा एडू की वेबसाइट में और भी बेहतरीन कार्टून करेक्टर और बैकग्राउंड आते रहेंगे और को ऑनलाइन जो कोर्स होगा वो भी आते रहेगा। तो लगातार आपने हमारी वेबसाइट को देखते रहना, आपको समझ आ जाएगा क्या क्या चीजें नई नई आ रही है यहाँ पे। तो चलिए गाइज चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ।
आज का टॉपिक यही है कि ग्रुप क्या होता है और शेप क्या होता है और नॉर्मली ऑब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट ड्राइंग क्या होता है। नॉर्मली ये बिगिनर्स वीडियो है, मैं बिगिनर्स पे वीडियो इसलिए ला रहा हूँ कि ताकि आपको अगर शुरुआत कर रहे हो तो नीचे से शुरू कर शुरू करें या फिर आप नॉर्मली वॉक साइकिल से भी शुरू कर सकते हैं। कोई डाउट होगा तो बार बार कह रहा हूँ कॉमेंट ज़रूर करना। तो यहाँ पे मैं सिंपल सा मैं एक शेप लेता हूँ, आर से मैं सीधा ये टूल का शेप लेता हूँ आपको बताने के लिए।
तो यहाँ पे देखोगे मैंने नॉर्मल यहाँ पे ये इस तरह मैंने ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना दिया, एक पूरा का पूरा शेप बना दिया। तो जब भी मैंने यहाँ पे देखोगे ये पूरा का पूरा एक रेक्टेंगल बनाया, तो ये रेक्टेंगल मैंने नॉर्मली जब भी रेक्टेंगल मैंने बनाया तो यहाँ पे देखोगे ये जो ऑप्शन है इसको मैंने ऑन करके रखा ऑब्जेक्ट ड्राइंग। तो ऑब्जेक्ट ड्राइंग से क्या हुआ, यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये पूरा इस तरह बना है। तो इस तरह बना है तो यहाँ पे क्या है ऑब्जेक्ट ड्राइंग आया, तो ये ऑब्जेक्ट ड्राइंग है। जिस जब मैं यहाँ पे रेक्टेंगल से मतलब ये वाला ऑप्शन को बंद करके रखूंगा और नॉर्मल में एक और दूसरा एक रेक्टेंगल बनाऊंगा ऐसा, तो इसमें और इसमें दोनों में फ़र्क क्या है। देखो ये जो है ये नॉर्मली क्या होता है कि ये भी आप पे जो ऑब्जेक्ट ड्राइंग है इसके साथ भी आप खेल सकते हो, यानी कि इसका शेप को चेंज कर सकते हो। नॉर्मली ऐसा ये मतलब शेप की तरह रहता है। और जो ये है ये भी शेप, यहाँ पे शेप नज़र आ रहा होगा प्रॉपर्टी में। प्रॉपर्टीज़ में आपको यहाँ पे समझ आ जाएगा प्रॉपर्टीज़ क्या होती है। ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो बनाया बिगनर्स पे। तो जो शेप यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट ड्राइंग होता है यहाँ पे दिखाता है ऊपर ऑब्जेक्ट ड्राइंग, लेकिन ये दोनों एक तरह का ही काम करते हैं। यहाँ पे आराम से आप शेप के साथ खेल सकते हो। तो इसमें दोनों में क्या फ़र्क रहता है, मान के चलो अगर ये आ, इसका भी मैं इस जो ये शेप है इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे शेप नज़र आएगा। तो जो ये शेप ये शेप है इसके साथ मैं खेल सकता हूँ, लाइक इसका ड्राइंग को बिगाड़ सकता हूँ, सेम मैं इसका ड्राइंग को भी बिगाड़ सकता हूँ। अब दोनों में फ़र्क क्या होता है, कंट्रोल जेड करता हूँ वापस। अगर मैं ये वाला जो पूरा का पूरा जो ऑब्जेक्ट ये जो ड्राइंग ऑब्जेक्ट है, अगर मैं मान के चलो इसके ऊपर एक और ऑब्जेक्ट ड्राइंग बनाता हूँ, मैं दोबारा रेक्टेंगल लेता हूँ, यहाँ पे आर से मैंने यहाँ पे रेक्टेंगल लिया और इस ऑप्शन को यहाँ पे ऑब्जेक्ट ड्राइंग को हमने ऑन करके रखा, इसको ऑन करके रखा, मैंने एक और यहाँ पे एक डब्बा और बना दिया ऐसा, मैंने एक और डब्बा यहाँ पे इस तरह बना दिया। अब जब मैंने ये डब्बा बनाया और सेम डब्बा मैं यहाँ पे बनाऊंगा, लेकिन जब मैं यहाँ पे रेक्टेंगल से ये वाला जो रेक्टेंगल से लूंगा, पर ये जो ऑब्जेक्ट ड्राइंग है इसको मैं ऑप्शन को बंद करके रखूंगा और सेम मैंने यहाँ पे भी इस पर बना दिया ऐसा, इस तरह बना दिया। अब आपको लगेगा इससे क्या फर्क पड़ता है, इससे क्या होता है, देखो जब मैंने ये बनाया, अब अब मैं नॉर्मल सिलेक्शन टूल से इसको सिलेक्ट करता हूँ और इसको नीचे मूव करता हूँ, अभी आपको लगेगा कि कुछ भी यहाँ पे कटा नहीं, लेकिन जब मैं ये जो शेप में शेप में जब मैं इसमें क्लिक करता हूँ, इसको नीचे लाता हूँ तो आपको दिखेगा ये कट चुका है। ये क्यों कटा है, क्योंकि ये नॉर्मल शेप है और ये क्या है ऑब्जेक्ट, यहाँ पे ड्राइंग ऑब्जेक्ट बोलो, ऑब्जेक्ट ड्राइंग बोलो, तो ये ऑब्जेक्ट ड्राइंग है। तो ये एक मतलब फ़र्क होता है दोनों में। तो इस तरह ये खाली नॉर्मल जब आप ट्रेसिंग करते हो ना उस वक्त ये काम आता है। और बाकी जो इन दोनों में जो रहता है ग्रुप और या फिर आप सिंबल बोलो, ग्रुप और सिंबल में क्या फ़र्क होता है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। वैसे मैंने पहले बीच में बताया भी है कि हम क्यों ट्रेसिंग के टाइम पर ग्रुप करते हैं, सिंबल क्यों नहीं बनाते सीधा, तो हम उस वक्त ग्रुप ही करते हैं। तो ये आप ट्रेसिंग के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं इन दोनों को। ये पूरा ऑब्जेक्ट जो ड्राइंग है ये यहाँ पे जो आपको नज़र आ रहा है ऑप्शन, ये वाला आप यूज़ कर सकते हैं जो यहाँ पे लिखा आ रहा है ड्राइंग ऑब्जेक्ट, और यहाँ पे ये ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं जो रेक्टेंगल से लूँगा तो यहाँ पे लिखा आएगा ऑब्जेक्ट ड्राइंग, तो इसको आप ऑन कर सकते हैं। फिर इस टाइप का आप काम कर सकते हैं। इससे क्या होगा, कटेगा नहीं। तो यहाँ पे देखोगे कटेगा नहीं। अगर मैं इसके ऊपर यहाँ पे मैं रेक्टेंगल रेक्टेंगल दोबारा लेता हूँ, ये मैं ऑन करता हूँ ये ऑब्जेक्ट ड्राइंग, और यहाँ पे मैं कितने भी कुछ भी बना दूँ तो ये कटेगा नहीं, तो इसके ऊपर ये कटेगा नहीं। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इस वाले पे रेक्टेंगल लेके मैं इस वाले ऑप्शन को ऑब्जेक्ट ड्राइंग को बंद करके यहाँ पे अगर अलग अलग बना दूँ तो वो सब जगह कट जाएगा। जैसे मैं इसको हटा दूंगा तो सब जगह ये कट जाएगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको कंट्रोल जी को ग्रुप करना पड़ेगा। तो अब मैं अभी मैं इसको हटा देता हूँ, इन सबको हटा देता हूँ। अब मैं नॉर्मल मैंने दोबारा रेक्टेंगल लिया और यहाँ पे मैंने ये इस तरह मैंने एक दोबारा एक शेप बन, इस तरह शेप बना दिया। और इसको शेप है या फिर ये ऑब्जेक्ट ड्राइंग रख लो, इसको मैंने ग्रुप बनाना तो ग्रुप कैसे बनाऊँगा, कंट्रोल जी से, कंट्रोल जी से ग्रुप बना दिया। और नॉर्मली मैं यहाँ पे एक और एक रेक्टेंगल लेता हूँ और यहाँ पे मैं नॉर्मल इसको इस तरह इसको मैं रखता हूँ शेप ही। तो ये शेप है और ये क्या है, ये पूरा अपना ग्रुप है। तो ग्रुप में क्या होता है, आप बाहर से कभी भी खेल नहीं सकते हो लाइन के साथ। इसके साथ देखो मैं माउस को नज़दीक ले जा रहा हूँ, लाइन के साथ मैं खेल नहीं सकता हूँ, खाली इसको मूव कर सकता हूँ लेकिन लाइन के साथ इसको खेल नहीं सकता हूँ। इसके खेलने के लिए, खेलने का मतलब इसको शेप को चेंज नहीं कर सकता हूँ। शेप को चेंज करने के लिए मुझे इसके अंदर जाना पड़ेगा क्योंकि ये ग्रुप है। तो ग्रुप के अंदर जाऊँगा, जैसे मैं ग्रुप के अंदर जाऊँगा आप देखोगे ऊपर मेरा टाइमलाइन ये ब्लर हो चुका है। यानी कि जब हम कभी भी ग्रुप के अंदर काम नहीं करते, हम सिंबल के अंदर काम करते हैं। तो यहाँ पे देखोगे आप पूरा का पूरा जो जब मैं इस ग्रुप के अंदर जाता हूँ, जो ये ग्रुप है इस पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे नज़र आ रहा है ग्रुप। तो ग्रुप के साथ क्या नहीं कर सकते, बाहर हम शेप के साथ खेल नहीं सकते, उसको चेंज नहीं कर सकते ड्राइंग को। तो जैसे मैंने यहाँ पे इसके अंदर जाना है, यहाँ पे मैं पूरा शेप आ जाता है, तो ये शेप बन चुका है। या फिर ये नॉर्मली यहाँ पे ये जब भी आप रेक्टेंगल लोगे तो यहाँ पे ये वाला ऑब्जेक्ट यहाँ पे रहेगा, ऑब्जेक्ट ड्राइंग रहेगा। तो यहाँ पे ये क्या है, शेप है, तो शेप के साथ मैं अभी मूव कर सकता हूँ, इसको कैसा भी मूव कर सकता हूँ। अब शेप के साथ क्या कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है, आपने देखा होगा मैंने पिछला एक आपको पिछला एक लेक्चर दिया था वॉक के साथ, शेप के साथ कैसे वॉक करते हैं, कैसे हम बॉडी के अंदर एक शेप का काम करते हैं जिससे कि थोड़ा बहुत मूवमेंट होता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने वो लेके रखा हूँ इस वाले पे, तो इस वाले पे था वो। तो जो ये पूरा का पूरा वॉक साइकिल हो रहा है, यहाँ पे आप देख रहे हो जो पूरा का पूरा वॉक साइकिल हो रहा है। थोड़ा मैं यहाँ पे कंट्रोल एंटर मार के यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, ये मैंने पिछले वाले पे बताया था आपको। जो यहाँ पे ये वाला काम हुआ ना, ये शेप के साथ हुआ है, तो ये पूरा अंदर जाके शेप है। ये नॉर्मली ये ऑब्जेक्ट ड्राइंग भी हो सकता था पर ये शेप था। तो यहाँ पे मैं इसको कट कर देता हूँ, आपको मैं यहाँ पे इसके अंदर जाके दिखाता हूँ, वैसे पहले भी दिखाया था। तो ये क्या हुआ, ये पूरा का पूरा शेप है। अगर मैं यहाँ पे इसको सबको ऑन कर देता हूँ और ये इसको बंद कर देता हूँ तो आपको यहाँ पे दिखेगा ये क्या है, पूरा शेप है। और इसको मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, सॉरी इसको मैं यहाँ पे कट कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए बस। और इस वाले को भी मैं यहाँ पे कट कर देता हूँ। और तो ये देखोगे जो पूरा का पूरा ये क्या है, शेप है। तो यहाँ पे देखोगे शेप है। अगर ये शेप भी नहीं होता, नॉर्मली ये यहाँ पे ऑब्जेक्ट ड्राइंग भी होता, तब भी यहाँ पे आप शेप ट्विन से इसको मूव कर सकते हैं। तो शेप से यहाँ पे क्या हो रहा है, एनिमेशन हो रहा है, आराम से यहाँ पे एनिमेशन हो रहा है शेप से। तो हम आप शेप का इस तरह यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये ग्रुप का नहीं हो सकता। ग्रुप को हम बाहर ही हम बाहर काम कर, बाहर से हम पूरा मूव कर सकते हैं, लेकिन अंदर जाके हम उसको अंदर वो शेप हो सकता है, तो अंदर जाके हमें शेप के साथ खेल सकते हैं। ऐसा ही दूसरा एग्जाम्पल है शेप के लिए, जैसे ये लॉइन है, इसको मैं यहाँ पे आपको कंट्रोल एंटर मार के दिखाता हूँ।
ये रनिंग है, इसमें भी मैंने शेप के साथ काम किया। तो ये जो बाल है इसका जो शेप के साथ अंदर काम हुआ है, नॉर्मली अंदर शेप है और जो ये पूंछ है ये शेप के साथ काम हुआ है। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ इसको भी हटा के। तो ये देखोगे जो ये पूंछ है तो ये पूरा एक लाइन है, स्ट्रोक है ये पूरा। तो ये जो लाइन है यहाँ पे देखोगे पूरा लाइन है। तो मैं सबको अगर बंद भी कर दूंगा, यहाँ पे इसी लाइन को ओपन करूंगा तो आप इस वाले को देखोगे पूरा ये लाइन का एक शेप के साथ एनिमेशन हुआ है। तो ये पूरा का पूरा एनिमेशन हुआ है और क्योंकि ये नॉर्मली शेप है तो यहाँ पे देखोगे शेप लिखा है प्रॉपर्टी में, तो ये शेप है। अगर ये शेप भी नहीं होता है, ऑब्जेक्ट ड्राइंग होता तब भी ये हो जाता। तो इस तरह ये आपको समझ आ गया कि शेप का यूज़ कैसे करते हैं। और रही बात जो ग्रुप है, तो ग्रुप का हम नॉर्मली ये जो पूरा का पूरा ग्रुप है, हम क्या करते हैं, अगर हम शेप हम ऑब्जेक्ट ड्राइंग नहीं रखते तो हम ग्रुप करते हैं। ग्रुप क्यों करते हैं मैंने पहले भी बताया। ग्रुप और हम पहले जब भी हम ट्रेस करते हैं तो हम ग्रुप क्यों करते हैं उस पहले भी इस चीज़ को मैंने बताया था। तो ये ग्रुप में बस इतना सा होता है कि हम नॉर्मल में अगर बताऊं तो इस चीज़ को मैं हटा देता हूं क्योंकि इतना तो मैंने बता दिया आपको कि शेप और ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ड्राइंग ये दोनों लगभग सेम होता है। बस सिर्फ इतना रहता है कि जब शेप के ऊपर शेप बनाते हैं तो वो नीचे से ब्रेक कर जाता है, और जब हम ऑब्जेक्ट के ऊपर ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ऑब्जेक्ट ड्राइंग के ऊपर ऑब्जेक्ट ड्राइंग बनाते हैं तो वो नीचे से ब्रेक नहीं करता, बस इतना सा फ़र्क होता है। और ग्रुप मतलब हम क्या होता है, ग्रुप हम नॉर्मली देखोगे ग्रुप है तो अंदर जाके हम काम नहीं कर पाते हैं, मतलब बाहर जा बाहर से हम काम नहीं कर सकते, अंदर जाके इसको अगर शेप कुछ शेप शेप के साथ चेंज करना तो अंदर जाके कर सकते हैं। अब जो ग्रुप होता है, ग्रुप और सिंबल में क्या फ़र्क होता है, जैसे मान के चलो यही डब्बा है और मैंने यहाँ पे आके इतना कर दिया। अब इसका आपने नॉर्मल ये साइज़ याद रखना कितना है, ten point thirty, ten point thirty thirty है ना, तो मतलब थ्री ज़ीरो है। या फिर मैं इसका साइज़ को मैं कम भी करके रखूँगा ना, जैसे कि मान के चलो इसको मैं कंट्रोल बी करके इसका साइज़ को मैं कम ही रखता हूँ। चलिए मैं इसका साइज़ को फोर रखता हूँ, ठीक है, जो स्ट्रोक साइज़ है। स्ट्रोक साइज़ कितना रखा मैंने, आपने यहाँ पे ध्यान से देखना, यहाँ पे फोर है। तो इसको मैं करता हूँ कंट्रोल जी, कंट्रोल जी किया और एक दूसरा मैं यहाँ पे लाता हूँ और, और मैंने ऑल्ट के साथ कॉपी किया और इसके मैंने एफ एट करके सिंबल बना दिया। सिंबल एफ एट से बनता है, बिगनर्स वाले वीडियो देखना आपको समझ आ जाएगा सिंबल कैसे बनता है। मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बनाया हूँ। अब दोनों में फ़र्क क्या होता है, जब भी हम ट्रेस करते हैं, ट्रेसिंग के टाइम हम ग्रुप ही रखते हैं, because जब हम इसको कभी बड़ा करते हैं, मान के चलो अभी हमारा ये देखो शेप है और ये मतलब सिंबल है और ये अपना ग्रुप है। जब मैं इन दोनों को एक साथ मैंने कंट्रोल ऑल्ट एस करके 150 किया, ऐसा और बड़ा किया, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो लाइन है ये बिल्कुल पतला है और ये मोटा है। इसका मतलब ये नहीं है कि एक चार से सीधा आठ बन चुका है, फोर से सीधा एट बन चुका है और एक फोर का फोर रह चुका है, नहीं, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे सिंबल है और ये ग्रुप है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, पहले जब ट्रेस करते हैं उसको ग्रुप ही रखते हैं। और इसके अंदर जाऊँगा ना तो यहाँ पे भी आप देखोगे इसका अभी भी चार है स्ट्रोक, और इसके अंदर जाऊँगा तो इसका भी अभी भी चार है। लेकिन फ़र्क क्या होता है दिखने में, आपको दिखेगा एक मोटी है एक पतली है। तो इसीलिए कहते हैं कि जब भी हम कोई भी करेक्टर को बनाते हैं, ट्रेस करते हैं, पहले हम उसको ग्रुप ही रखते हैं, ताकि हम जब बाद में उसे छोटा छोटा बड़ा करेंगे ना, फ़र्क नहीं आना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कहीं पे ग्रुप है कहीं पे सिंबल है तो पहले हम ग्रुप ही रखते हैं, जब रिग करते हैं तब जाके हम उसे सिंबल में कन्वर्ट करते हैं, एक साथ कन्वर्ट करते हैं। ऐसा नहीं कि कोई ग्रुप होना चाहिए कोई सिंबल होना चाहिए। अगर कहीं ग्रुप है और सिंबल है तो वो फिर छोटा ऊपर नीचे वो लाइन दिखाएगा, पर लेकिन उसका साइज़ एक ही रहेगा। तो इसीलिए हम ग्रुप में वो करते हैं, मतलब उसे ट्रेस करते हैं। बाकी जो ग्रुप रहता है, ग्रुप हमेशा ट्रेसिंग के टाइम पे यूज़ करते हैं और काम हम हमेशा सिंबल के अंदर ही करते हैं, क्योंकि ग्रुप के अंदर जैसे मैं अंदर जाता हूँ तो ऊपर देखोगे टाइमलाइन बिल्कुल ब्लर हो चुका है, यहाँ पे कोई भी लेयर लेने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। और जब हम सिंबल के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे लेयर लेने का ऑप्शन आता है, यानी कि सिंबल के अंदर काम कर सकते हैं लेकिन ग्रुप के अंदर काम नहीं कर सकते। उम्मीद है गाइज आपको इससे सीखने को मिला होगा। और ऑब्जेक्ट हम क्या करते हैं, नॉर्मली ऑब्जेक्ट के ऊपर ऑब्जेक्ट बना सकते हो, ब्रेक नहीं करता है। और जो जो सिंबल रहता है उस सिंबल नॉर्मली जो सॉरी शेप रहता है, शेप में हम काम कर सकते हैं पूरे तरीके से। मैंने यहाँ पे आपको अच्छे से मैंने आपको बताया कि शेप के साथ जैसे मैंने वॉक किया था, वॉक वाला आपने यहाँ पे देखा किस तरह मैंने यहाँ पे वॉक किया था। ये पूरा का पूरा जो ये वाला ड्राइंग है शेप के साथ हुआ है। और ये वाले पे भी देखोगे तो ये भी नॉर्मल यहाँ पे शेप के साथ पूरी पूंछ हुई है। और जब हम कोई एनिमेशन भी करेंगे, कोई फ्रेम बाय फ्रेम एनिमेशन भी करेंगे, जैसे ये जो बाल मूवमेंट हो रहे हैं, यहाँ पे जो बाल मूवमेंट हो रहे हैं, इसके अंदर जाऊँगा ना किसी भी एक एक बाल के अंदर, जैसे कि इसके अंदर चला गया, वैसे तो जो ये वाला बाल है ये भी शेप के साथ मूव हो रहा है। और इसके अंदर जाऊंगा, जो जैसे ये बाल है कोई से भी एक बाल के अंदर जाऊंगा तो ये फ्रेम बाय फ्रेम बाल बने हैं। तो ये पूरा का पूरा जो फ्रेम बाय फ्रेम भी बना है तो ये नॉर्मल आप देखोगे यहाँ पे शेप में है, तो हम शेप ही रखेंगे हमेशा, आप ऑब्जेक्ट ड्राइंग भी रख सकते हो। तो मुझे उम्मीद है आपको इससे थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा। अगर आप बिगिनर्स है तो पुराने वीडियो ज़रूर देखना, जो नए मतलब बिगिनर्स वाले सीरीज़ में जाके वहाँ पे पूरे देखना तो आपको समझ आएगा। मैंने टाइमलाइन पे वीडियो बनाया हूँ, टूल्स पे वीडियो बनाया हूँ, और यहाँ पे जो ग्राफिक होता है, मूवी क्लिप होता है, इसे मतलब क्या होता है ये, यहाँ पे लूपिंग पे वीडियो बनाया हूँ, प्ले वन सिंगल फ्रेम सब पे वीडियो बनाया हूँ। बाकी आपके पास कोई डाउट होगा बिगिनर्स पे तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उस पर नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ। पर लेकिन गाइज प्रैक्टिस करते रहना, बिना प्रैक्टिस का आप एनिमेटर नहीं बन सकते, यूट्यूब के लिए कोई भी कॉन्टेंट क्रिएट नहीं कर सकते, क्योंकि दिखने में ईजी लगता है लेकिन जब आप करोगे तो थोड़ा मुश्किल लगता है। बाकी कोई भी ये काम कर सकता है, बस ये बेसिक वीडियो है, नॉर्मली बिगिनर्स वीडियो, ताकि आपको समझ आए किस तरह ये छोटी छोटी चीज़ें रहती है जो आपको समझ होनी चाहिए। उम्मीद है गाइज आपको इस वीडियो से थोड़ा तो सीखने को मिला होगा।